श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज पंडित प्रदीप मिश्रा जी की कानपुर में छठवें दिन की शिव भक्ति शिव महापुराण कथा संपूर्ण हो गई है। दोस्तों, पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने आज की कथा में बहुत ही विशेष जानकारी आप लोगों तक पहुंचाई है। दोस्तों, आप सभी लोग लंबे समय से रुद्राक्ष वितरण का इंतज़ार कर रहे थे और आप लोगों को लग रहा था कि न जाने कब रुद्राक्ष वितरण होगा। तो पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने कानपुर की आज की कथा में रुद्राक्ष वितरण की जानकारी दे दी है कि रुद्राक्ष वितरण कब से शुरू होगा और कब तक चलेगा और अभी अगर कोई रुद्राक्ष लेना चाहे तो भाई उसे वह रुद्राक्ष कैसे मिलेगा। और दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि अगर आपको कोई भी रुद्राक्ष कुबेरेश्वर धाम के नाम से देता है या पैसों में देता है तो उसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो जो रुद्राक्ष है वो कुबेरेश्वर धाम का ही है। अगर आपको कुबेरेश्वर धाम के रुद्राक्ष चाहिए तो आपको खुद लेने जाना पड़ेगा, कोई कुरियर अभी नहीं किया जा रहा है, किसी को ऐसे भेजा नहीं जा रहा है। अगर आपको असली रुद्राक्ष कुबेरेश्वर धाम का चाहिए तो आपको खुद कुबेरेश्वर धाम जाना पड़ेगा और वहाँ के कार्यालय से ही जो है रुद्राक्ष लेना पड़ेगा। तो अब बात आती है कि क्या रुद्राक्ष वितरण अभी शुरू हो गया है, क्योंकि आपने कई सारे लोगों को देखा होगा या कहीं से आपने सुन लिया होगा कि उन्हें मिल चुका है। पर दोस्तों, यहाँ पर पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बताया है कि अभी रुद्राक्ष वितरण बंद है, अभी आप लोग रुद्राक्ष लेने के लिए बिल्कुल भी ना आए। दोस्तों, रुद्राक्ष वितरण अभी सिर्फ उन लोगों के लिए खुला हुआ है, कुछ ही बहुत ही कम लोगों के लिए जो कि लंबे समय से बीमार हैं। वो अपनी रिपोर्ट्स लेकर अगर कुबेरेश्वर धाम आ रहे हैं, भाई उनकी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है और उन्हें बहुत ही जल्दीबाजी में जो है यहाँ पर रुद्राक्ष चाहिए, तो वो अपनी रिपोर्ट्स को दिखाकर, उनके अंदर क्या बीमारी, उनको क्या बड़ा रोग है, वह रिपोर्ट्स दिखाकर, अस्पताल की रिपोर्ट्स दिखाकर वह एक रुद्राक्ष जो है कुबेरेश्वर धाम के कार्यालय से ले सकते हैं। सिर्फ उन्हें रुद्राक्ष अभी मिल सकता है। बाकी अगर आप लोग बिना कारण के रुद्राक्ष लेने जाएंगे तो अभी कोई रुद्राक्ष वितरण नहीं हुआ है, ठीक है। और रुद्राक्ष वितरण की जो तारीखें हैं वो पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने आज की कथा में बता दी हैं। दोस्तों, रुद्राक्ष वितरण जो है वो बहुत जल्द होने वाला है। दोस्तों, फरवरी के महीने में पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बताया कि रुद्राक्ष वितरण होगा। अब फरवरी की कौन सी तारीख से कौन सी तारीख तक होगा, तो पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बताया कि 16 फरवरी फरवरी से लेकर 22 फरवरी के बीच में जो है यहाँ पर रुद्राक्ष वितरण चालू हो जाएगा और हर कोई, हर व्यक्ति जो है कुबेरेश्वर धाम जाकर रुद्राक्ष ले सकता है। पर फरवरी में ये रुद्राक्ष वितरण सभी लोगों के लिए चालू होगा। अभी सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको सच में एक रुद्राक्ष की, कुबेरेश्वर धाम के रुद्राक्ष की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। सिर्फ वो लोग अभी अपनी रिपोर्ट्स लेकर कुबेरेश्वर धाम जाकर रिपोर्ट्स दिखाकर अपना रुद्राक्ष जो है वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं और किसी को अभी रुद्राक्ष नहीं मिलेगा। रुद्राक्ष वितरण की जो तारीखें हैं वो सोलह फरवरी से लेकर बाईस फरवरी तक हैं, तो आप इस तारीख को लिख कर रख लीजिए। बहुत सारे लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि आखिर रुद्राक्ष वितरण कब से शुरू होगा। और दोस्तों, पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने आज एक बात और बताई है कि मतलब उन्होंने ये बता दिया है कि अभी जो है हमारी कथा कहाँ कहाँ पर होने वाली है। उन्होंने बहुत लंबे समय तक की जो कथाएं हैं उनकी जो रजिस्टर वहाँ पर हो चुकी हैं उस जगह के नाम भी बता दिए हैं। क्योंकि दोस्तों कई जगह पर ऐसा हो रहा है, पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बताया कि उनके नाम की जो कथा है वो नाम लेकर जो है चंदा इकट्ठा किया जा रहा है और वह चंदा को लेकर जो है लोग मतलब चले जाते हैं। तो इससे जो है पंडित प्रदीप मिश्रा जी को बहुत बुरा लगता है कि ऐसा भी हो रहा है। तो इसलिए उन्होंने जो है पूरी कथाओं का क्रम जो है जगह के साथ में आज की कथा में बता दिया था। अगर आप वह जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, हम आपको पूरी कथा के क्रम जो अभी आगे होने वाली है पंडित प्रदीप मिश्रा जी की किस किस जगह पर, वह आपको पूरा एक वीडियो में बता देंगे। बाकी जो है आपको किसी को भी ऐसे किसी को भी चंदा देने की ज़रूरत नहीं है। पंडित प्रदीप मिश्रा जी की जहाँ पर भी कथा होती है, पंडित प्रदीप मिश्रा जी पहले कथा के बारे में जानकारी आपको दे देते हैं। और दोस्तों अगर आप इसके अलावा रुद्राक्ष वितरण से जुड़ी आपको कोई समस्या भी है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये बहुत ही खुशखबरी की बात है कि अब जो है रुद्राक्ष वितरण बहुत जल्दी चालू होने वाला है। अभी भी कुछ लोग जाकर ले सकते हैं जिन्हें सच में इसकी आवश्यकता है। दोस्तों किसी प्रकार की समस्या के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय, नमस्तुभ्यम।